हेलो स्टूडेंट्स, तो हम लोग फिज़िक्स का second chapter that is magnetic effect of current electricity start कर रहे हैं। अ, इसी सिलेबस में हमने सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ा। तो अब ये magnetic effect of current electricity क्या है? ये बिल्कुल है कि जब इलेक्ट्रिसिटी से मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस हो, so when electricity gives birth to magnetism, we study magnetic effect of current electricity. तो चार्ज के बारे में हमने बहुत पहले पढ़ा, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी का नाम सुना, तो वो कहाँ से आया? तो जब भी, भी चार्ज स्टेशनरी होते हैं तो क्या आता है? स्टैटिक करंट आता है, स्टेशनरी करंट। उसके बाद से हमारे चार्ज, जो हमारा प्रीवियस चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी हमने किया, उसमें हमारे चार्ज जो थे वो चार्ज क्या होने लगे? वो चार्ज मूव होने लगे। तो मूविंग चार्ज ने इलेक्ट्रिसिटी को बर्थ दिया, बराबर। मैग्नेटिज्म में चार्ज मूव के साथ साथ, अ, ये गोल गोल भी घूमते हैं, बराबर, ये गोल भी घूमते हैं, साथ में मूव भी करते हैं। तो ये प्रॉपर्टी कहीं ना कहीं जो चार्ज का मूविंग प्रॉपर्टी है, ये भी बर्थ देता है मैग्नेटिक, मैग्नेटिज्म को। इसलिए हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं कि magnetic effect of current electricity. तो ये चैप्टर में हम लोग पूरा क्या कंटेंट पढ़ने वाले हैं, मैं उसके बारे में एक बार आपको डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे भाई कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है मैग्नेटिज्म, और दूसरा पार्ट मूविंग मैग्नेट्स प्रोड्यूस करेगा इलेक्ट्रिसिटी, इसका उल्टा भी। तो इलेक्ट्रिसिटी से मैग्नेटिज्म आया और मैग्नेटिज्म से बाद में क्या आएगा? इलेक्ट्रिसिटी आएगा। ये चीज़ भी हम पढ़ेंगे। ओके, इलेक्ट्रिसिटी से मैग्नेटिज्म आया, ये देन था किसका? तो जो मेन साइंटिस्ट जिनका मेन वर्किंग फोर्स था वो हैंस ओर्स्टेड थे। और मैग्नेटिज्म से या मैग्नेट से, मूविंग मैग्नेट से इलेक्ट्रिसिटी आया, इसके पीछे के main force, uh, we can just say by our syllabus somewhere Faraday was responsible. तो हम लोग इलेक्ट्रिसिटी से जब मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस करेंगे तो इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे? तो वी विल स्टडी भाई कि अगर इलेक्ट्रिसिटी से मैग्नेटिज्म आता है, जैसे मैग्नेटिज्म हमको मालूम है कि मैग्नेट में होता है, आपने मैग्नेट देखा भी है, बार मैग्नेट है, सब मैग्नेट, तो उसके पास उसका कोई ना कोई फील्ड होगा, उसके फील्ड में तो इफेक्ट होता है। मैग्नेट है ना, मैग्नेट, मैग्नेट रख दो, मैग्नेट दूसरे मैग्नेट पे इफेक्ट या दूसरे मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट पर इफेक्ट, वो दूर से उसको, उसको चिपका लेता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मैग्नेट के अराउंड उसका फील्ड होता है। तो बिल्कुल वैसे ही जब इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस करेगा तो इसके अराउंड भी उसका फील्ड होगा, तो वो फील्ड कैसा होगा उसके बारे में जानेंगे। फिर हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कुछ प्रॉपर्टीज़ जानेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का कैसा होता है, क्या प्रॉपर्टी होता है। फिर हम magnetic field of bar magnet, ये सब एक ही कंटेंट में डिस्कस, ये तीनों जो लिखा हो उसको हम लोग एक साथ ही डिस्कस कर लेंगे।
और फिर आ जाएंगे हम लोग properties of magnetic field lines, ठीक है, और इसके बारे में पढ़ लेंगे हम लोग। देन ये सब वन टू थ्री फोर पार्ट, ये सब एक ही बात है। फिर हम पढ़ेंगे कि अगर स्ट्रेट करंट कैरिंग, जैसे हमने क्या पढ़ रहे हैं कि जब करंट वायर से बहता है तो उसके आजू बाजू क्या आता है, मैग्नेटिज्म आता है, यही पढ़ने वाले हम लोग इसमें। तो हम लोग कुछ स्पेसिफिक, अ, स्पेसिफिक चीज़ें पढ़ लेते हैं कि अगर straight current, current, current carrying conductor है तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा। तो वो नेक्स्ट टॉपिक है magnetic field due to straight current carrying conductor. उसके बाद अगर, अ, सर्कुलर लूप है, बराबर, वायर अगर सर्कुलर है तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होता है ये भी जानना है हमें। और अगर सोलिनॉइड बनाए तो सोलिनॉइड एग्जैक्टली क्या है मैं आपको बाद में बता देता हूँ जब हम सिलेबस में आ जाएंगे तो। तो सोलिनॉइड टाइप का अगर लूप है तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होता है ये जानेंगे हम लोग, ठीक है। उन सबसे पहले हम जानेंगे कि राइट हैंड थंब रूल क्या होता है, right hand thumb rule what is, हम उसके बारे में बात करेंगे। फिर जब ये मैग्नेट जो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से प्रोड्यूस है हम उसे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स कहते हैं। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट्स का स्ट्रेंथ जो है वो किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है ये भी जानना है हमें। किन किन बातों पर, कि मतलब इलेक्ट्रिसिटी कितना ज़्यादा होगा जो इनसे प्रोड्यूस होगा, तो किन किन बातों पर ये चीज़ डिपेंड करता है उनके बारे में जानना है हमें। फिर हम ह्यूमन में भी ये मैग्नेटिज्म का इफेक्ट है इसके बारे में बात करेंगे हम लोग। फिर force on a current carrying conductor, तो अगर कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसको हमने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया है तो उसके ऊपर कितना फोर्स लगेगा इसके बारे में बात करेंगे। फिर F L H R, Fleming left hand rule, इसके बारे में बात करेंगे। और लास्ट में इसमें पढ़ेंगे हम लोग इलेक्ट्रिक मोटर को। तो ये पूरा आ जाएगा electricity produced by the electricity which produces magnetism, या फिर मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस्ड बाय इलेक्ट्रिसिटी। फिर electricity produced by moving magnet में क्या पढ़ेंगे, इसमें हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में जानेंगे। फिर हम लोग, अ, मैग्नेट के दो एक्सपेरिमेंट पढ़ेंगे, उसको बोलेंगे coil and magnet experiment, coil and coil experiment. फिर हम पढ़ेंगे Fleming right hand rule, left hand rule पढ़ लिया, अब राइट हैंड रूल पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक जनरेटर के बारे में, दोनों टाइप के, एसी और डीसी। और लास्ट जो हमारा होगा वो होगा हमारा डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट। तो ये पूरा हमारा कंटेंट है जो ये चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों आपसे रिक्वेस्ट ये है कि ये चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ लो, क्योंकि जब फ्यूचर में साइंस लोगे तो एक पूरा पार्ट, एक पूरा बुक का पार्ट आपका डायरेक्टली चार्ज से स्टार्ट होगा और चार्ज से स्टार्ट होके मैग्नेटिक इफेक्ट इन पार्ट्स को बहुत ज़्यादा कंटेंट करेगा। तो ये इन, इनके ऊपर एक एक टॉपिक के ऊपर चैप्टर है। बाद में आपको इनके ऊपर एक एक टॉपिक जो है ना उसके ऊपर एक एक चैप्टर मिलेंगे और आप बाद में बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हो उन चीज़ों को। तो इसके लिए जो इसके बेसिक्स हैं थोड़ा उसे बराबर से आप अंडरस्टैंड कर लो। ऑल राइट, इसमें से थ्योरी क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम्स में आते हैं, इसमें जो लॉज है वो बहुत सारे एग्जाम्स में आते हैं। चैप्टर इतना ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है क्योंकि दिखता नहीं है, तो इनके जो कंटेंट है उनको समझने की ज़रूरत है।
चलो हमारे पास तो कम से कम इतना कंटेंट है। इसमें जब देखेंगे जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कैसे अपने कंटेंट को डेवलप किया था, बराबर, वो खुद अपने आप में एक बहुत बड़ा, अ, मोटिवेशन है हमारे लिए। So let's not waste time, let us start with the topic directly.